नमस्कार, चुनाव से जुड़ा Capital TV का खास शो स्टेट ऑफ वॉर देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ दिव्या सिंह। छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश में वोटिंग खत्म होने के बाद अब Rajasthan में विधानसभा चुनाव के लिए 25 नवंबर को वोटिंग होनी है। जैसे जैसे वोटिंग का समय नजदीक आता जा रहा है, वैसे वैसे पक्ष विपक्ष पार्टियों ने जीत के लिए एड़ी चोटी का जोर लगाना शुरू कर दिया है। एक तरफ जहां Congress के Ashok Gehlot, Sachin Pilot, Rahul Gandhi, Priyanka Gandhi ताबड़तोड़ रैलियां कर रहे हैं, वहीं BJP के स्टार प्रचारकों का भी तूफानी दौरा तेज हो गया है। लेकिन सवाल यह है कि क्या इस बार Ashok Gehlot अपनी कुर्सी बचा पाएंगे? आज इस शो में इसी पर चर्चा करेंगे। चर्चा के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद है Capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar और executive editor Rajiv ji. Sir, आप दोनों का स्वागत है।
धन्यवाद।
धन्यवाद।
सबसे पहला सवाल सर ये हो जाता है कि क्या लगता है Ashok Gehlot अपनी कुर्सी बचा पाएंगे Rajasthan में?
देखिए, Congress पार्टी के लिए मैं ये कहूंगा कि जब सांप बिल के अंदर घुस जाए तो बाहर बिल के बाहर डंडा बजाने से सांप मरता नहीं है। Game is over for Congress party in Rajasthan. दिक्कत क्या है कि अब तो और अब देखिए भाषा बदल गई है और बाकायदा जो रिपोर्ट पिछले दो दिनों से आ रही है ये एमपी और छत्तीसगढ़ के वोटिंग के बाद से, तो क्या Congress पार्टी एक तो ऑलरेडी ये लोग जो है डिप्रेशन में चले गए। कहां ये लोग तेलंगाना जीतने का दावा कर रहे थे, कहां ये लोग Rajasthan भी जीतने का दावा कर रहे थे। Rahul Gandhi कह रहे थे कि भाई फोर जीरो होगा, फोर जीरो होगा। स्थिति बिल्कुल पलट सी गई है। Congress पार्टी का नेता पिछले दो दिनों से मुझे दिखता हुआ नजर नहीं आया कि भाई हम बहुत कंफर्टेबली जीत रहे हैं। kamalnath से पूछा जा रहा है तो kamalnath भी कह रहे हैं कि भाई पहले तो आंकड़ा दे रहे थे एक सौ साठ सीटें जीतेंगे, एक सौ पचास सीटें जीतेंगे, अब तो वोटिंग हो गई, आपके पास एग्जिट पोल का रिजल्ट होगा। देखिए है क्या, इसको समझना जरूरी है कि मीडिया पे एग्जिट पोल नहीं आया है, लेकिन हर पॉलिटिकल पार्टी के पास ये एग्जिट पोल आ चुका है और एग्जिट पोल क्या कह रहा है वो इनके चेहरे से मालूम चल रहा है। अब Rajasthan में क्या करेंगे, ऑलरेडी you have lost, जो आप जीत आपके हाथ में थी वहां आप तो कुछ कर नहीं पाए। Rajasthan तो दूर की कौड़ी है। Rajasthan में Congress पार्टी बिल्कुल ही अपने न्यूनतम परफॉर्मेंस में जाएगी।
आपने देखा किस तरीके से congress पार्टी के लीडर केरल के वो कह रहे हैं कि भाई हमास जो है टेररिस्ट नहीं है। ऐसे मौके पे जब जहां चुनाव होना है, जहां बार बार भारतीय जनता पार्टी कन्हैया लाल जी की मौत के ऊपर उसको मुद्दा बना रही है, जिस तरह से पीएफआई का आतंक चल रहा है Rajasthan के अंदर में, तो ये तो आप जानबूझकर आप खुद पोलराइज भी कर रहे हो। और मैं आपको बता दूं, ये जो बयान जो कल इन्होंने दिया congress पार्टी के उन्नी कृष्णन ने, वो तो अगर एमपी और Rajasthan, एमपी और छत्तीसगढ़ के वोटिंग के पहले अगर ये बयान आ गया होता तो मामला और भी खराब हो गया होता। तो ये जो congress पार्टी जो Rajasthan में करने की कोशिश कर रही है, ये, ये लोग भी अच्छी तरीके से जानते हैं कि Rajasthan में कुछ नहीं होने वाला है, बस एक फॉर्मेलिटीज है, उसको पूरा कर रहे हैं सारे लोग।
हम्म, Rajasthan में congress के लिए खतरे की घंटी बज रही है, इसके पीछे का कारण क्या है?
देखिए, जो मुद्दे अभी चल रहे हैं, जैसा कि डॉक्टर साहब ने कहा कन्हैया लाल का मुद्दा, कन्हैया लाल की हत्या हुई।
जी।
अब congress पहले तो छटपटाहट में क्या की, Ashok Gehlot कहने लगे कन्हैया लाल की हत्या तो भारतीय जनता पार्टी के लोगों ने कहा है और कराया है, उसका शामिल है उसमें। जब दाव उल्टा पड़ गया तो फिर इनको यह समझ में आ रहा है कि हिंदुत्व तो एक बड़ा मुद्दा Rajasthan में है, हिंदुत्व की बात छोड़ा नहीं जा सकता, इसको छेड़ दिया है भारतीय जनता पार्टी ने और अब छोड़ना संभव नहीं है।
हम्म।
तो आज देखिए Rahul Gandhi क्या लिख रहे हैं, गायत्री मंत्र, ओम भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो प्रचोदयात्, ये लिख रहे हैं अपने Twitter पर। और वीडियो क्या शेयर कर रहे हैं, प्रियंका वाड्रा का, जो वहां गायत्री मंत्र का जाप कर रही है जाके, और ये भगवा शॉल ओढ़े हुई है, साथ में ओम लिखा हुआ है। ये Rahul Gandhi और प्रियंका वाड्रा, ये दोनों हिंदुत्व की बात करेंगे। पहले ही गिर चुके हैं हिंदुत्व के मुद्दे पर। इनको लगा कि एक बार कोशिश करके देखो, गायत्री पूजा करो, यज्ञ करो। गहलोत उसके साथ यज्ञ करते नजर आ रहे हैं और Rahul Gandhi तो एक दिन के प्रचार के बाद भाग गए, अब उनको वहां पर कोई पूछ नहीं रहा, तो प्रियंका वाड्रा को भेज दो। तो ये स्थितियां वहां चल रही है कि Rajasthan में अगर एक बड़ा मुद्दा हिंदुत्व पर गया है और पीएम मोदी ने, अमित शाह ने, योगी बाबा ने, इन लोगों ने बनाया है ये आधार, तो गहलोत तो ऐसे ही पिछड़ चुके हैं। भ्रष्टाचार दूसरा बड़ा मुद्दा। अब ऐसे मुद्दों पर congress की सरकार कहां आगे बढ़े? वो तो ये देख रहे हैं कि हार तो होगी ही, लेकिन कितनी बेइज्जती वाली हार होगी, अपने थोड़े बहुत सम्मान को बचा पाएंगे कि नहीं, इसी के लिए चुनाव प्रचार कर रहे हैं। वरना सारे नेता जो हैं घर में बैठ के इंतजार करते, जितना वोट मिल जाए उसे एक्सेप्ट कर लो, और यही स्थिति Rajasthan के अंदर है, दिखाई पड़ रही है।
Congress जो पूजा कर रही है, कितना असर होने वाला है सर?
देखिए, मुझे तो लग रहा है कि हिंदुस्तान के मुस्लिम समाज को सोचना चाहिए कि ये जो नकली हिंदू, इनके लिए आप जो स्ट्रेटेजिक वोटिंग करते हैं, ये मुस्लिम समाज को बेवकूफ समझते हैं। Rajasthan में छह से सात फीसदी के आसपास मुस्लिम पॉपुलेशन है, तो वहां ये हिंदुत्व का चोंगा ये जो है पहन लेंगे, क्या ओम भूर्भुवः स्वः शुरू कर देंगे, गेरुआ पहन लेंगे, पूजा पाठ शुरू कर देंगे, और वही बंगाल में, यूपी में, बिहार में या फिर केरल के अंदर चुनाव होगा तो ये हमास के साथ खड़े हो जाएंगे, आतंकवादियों के साथ खड़े हो जाएंगे, जिहादियों के साथ खड़े हो जाएंगे। ये दरअसल मुस्लिम समाज के इंटेलिजेंस को चैलेंज करते हैं। Congress पार्टी मूलतः यह समझती है कि हिंदुस्तान का मुस्लिम वर्ग जो है ये महामूर्ख लोग हैं, बेवकूफ हैं, इनको आराम से छला जा सकता है, इनको जो है आकर के टोपी पहन लो, इफ्तार कर लो, दो तीन बयान दे दो, हिंदुओं के खिलाफ कुछ कह दो, बस उसमें इनका कुछ, उसके अलावा कुछ। अब दिक्कत क्या है, मध्य प्रदेश के अंदर, छत्तीसगढ़ के अंदर मुस्लिम समाज ने एकजुट होकर के एक मुश्त Congress पार्टी को वोट किया, तो Congress पार्टी को समझ में आता है कि भाई ऐसा है कि मुसलमान जाएगा कहां, ये तो हमारा गुलाम है, जाएगा, भाग के जाएगा कहां, मियां की दौड़ मस्जिद तक, Congress के अलावा कोई ऑप्शन नहीं है मुसलमानों को, इसलिए वो खुल के जो है खेलना शुरू कर देते हैं। उसी तरीके से पांच छह परसेंट जब गुजरात में होता है तो ये जनेऊ ऊपर पहन करके वो मंदिर मंदिर घूमते हैं। कभी राम मंदिर गए? कहीं प्रियंका वाड्रा यूपी में गई राम मंदिर? नहीं, क्यों? वहां लालच होता है भाई मुसलमान नाराज हो गया तो। तो हर राज्य में इनकी अलग अलग स्ट्रेटजी होती है। अब आपने पूछा कि इसका क्या असर होगा, भाई असर कुछ नहीं होने वाला है। उल्टा जो है हिंदू समाज जो है वो और जागृत होता चला जा रहा है कि ये लोग जो है बेवकूफ बनाने के लिए आते हैं, ये लोग जो है हिंदुओं के साथ छल कर रहे हैं। लेकिन असर जहां होना चाहिए, असर होना चाहिए मुसलमानों को कि भाई एक तरफ एक पार्टी है जो तुमको सबसे ज्यादा घर बनवा के दे रहा है, टॉयलेट बना करके दे रहा है, पैसे भी दे रहा है, अनाज भी दे रहा है, सब कुछ दे रहा है, लेकिन मती ऐसी मारी गई है इन लोगों की कि ये बार-बार उसी के पास पहुंच जाते हैं जो इनको बेवकूफ समझता है। तो ये तो एक लॉन्ग टर्म डिबेट है कि मुस्लिम समाज को क्या करना चाहिए, नहीं करना चाहिए। लेकिन दिक्कत क्या है कि congress पार्टी को ये बात समझ में नहीं आती है कि आप चुनाव के समय ओम भूर्भुवस्व करोगे और अंधिने राम के अस्तित्व के ऊपर सवाल खड़े करोगे। जब भोलेनाथ का मसला आएगा काशी का तो साइलेंट हो जाओगे, तब आप जो है जिहादियों के साथ खड़े नजर आओगे। जब भगवान श्री कृष्ण के जन्म स्थान का मसला आएगा, मथुरा का मसला आएगा, तब आप जो है मुस्लिम समाज के साथ खड़े हो जाओगे। तो आप हिंदुओं का वोट सिर्फ ये चोंगा बदलने से आपको वोट मिलने वाला नहीं है। तो ये congress पार्टी भी जान रही है, पता नहीं क्या इनके दिमाग में चलता है, किस तरह की रणनीति ये लोग बनाते हैं। बड़ा ही इमेच्योर और बहुत ही नौसिखिए किस्म का ये स्ट्रेटजी लग रहा है।
हम्म, क्या लगता है congress के सरेंडर करने का समय आ गया है क्या Rajasthan में?
सरेंडर तो कर चुके हैं congress वाले।
हम्म,
Rahul Gandhi जो गायब हैं, ये सरेंडर की ओर इशारा है। Ashok Gehlot केवल आरोप इस बात का लगा रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी नहीं, ईडी सीबीआई यहां चुनाव लड़ रही है।
हम्म,
ये Ashok Gehlot जो इन दिनों यात्रा कर रहे थे, ये कहीं भी एक तस्वीर नजर नहीं आई यात्राओं की।
हम्म,
क्यों? क्योंकि लोग हैं जो इनको देखना नहीं चाहते हैं। congress के कार्यकर्ता जो भाड़े पर रखे गए हैं, कुछ लोगों को पैसे देकर, कुछ लोगों को प्रलोभन देकर रैली में शामिल कर लिया जाता है। ये स्थिति वहां पर चल रही है।
हम्म,
अब तो गहलोत या पायलट खुद ही अपने क्षेत्र में घिरते जा रहे हैं। रमेश बिधूड़ी पहुंचे हुए हैं वहां टोंक में, और Ashok Gehlot का जो प्रतिद्वंदी बने हैं ये Sachin Pilot, वही सबसे ज्यादा परेशान हैं कि यहां पर अगर हमारी हार होती है तो हमारा राजनीतिक भविष्य क्या होगा, क्योंकि वो पूरे क्षेत्र की जिम्मेदारी एक विधानसभा की नहीं है, बल्कि क्षेत्र की जिम्मेदारी बड़े नेता की होती है।
हम्म, हम्म, हम्म,
तो Rajasthan में जो स्थितियां बदली है, congress के लिए कोई जगह नहीं है।
जी।
और सबसे बड़ी बात तो यह है कि इस समय की सिर्फ चर्चा नहीं है, चर्चा इस बात की है आगे क्या होगा। 2024 की तैयारी है। Rahul Gandhi कभी राज्यों का चुनाव प्रचार में ये नहीं सोचते हैं कि अभी विधानसभा के चुनाव की तैयारी कर रहे हैं। एक ही एजेंडा, अंतिम एजेंडा, 2024 में इन राज्यों में से कुछ सीटें मिल जाए। Rajasthan में 25 की 25 लोकसभा सीटें भाजपा के पास है, मध्य प्रदेश में केवल एक congress के पास है, 28 भाजपा के पास है।
जी।
तो इन जगहों पर इनके लिए कोई जगह, स्थान, आधार बचा ही नहीं है।
हम्म,
Rajasthan तो पूरी तरीके से congress मुक्त होने जा रहा है।
जी, आप दोनों का बहुत बहुत धन्यवाद सर तमाम जानकारी के लिए।
धन्यवाद।
धन्यवाद।
तो अब छत्तीसगढ़ और एमपी में वोटिंग के बाद Rajasthan में चुनावी दौरा तेज हो गया है। इस दौरान बयानबाजी भी खूब देखने को मिल रही है। ऐसे में अब देखने वाली बात होगी कि सीएम Ashok Gehlot अपनी कुर्सी बचा पाते हैं या BJP के आगे खुद को सरेंडर कर देते हैं। आज के लिए हमारे शो में फिलहाल के लिए इतना ही। देखते रहिए Capital TV. नमस्कार।
हमारे व्रत, हमारी परीक्षा, लक्ष्य तक पहुंचने की हमारी संयमित प्रतीक्षा। हमारे छठ से और हमारे हट से पूरी दुनिया वाकिफ है। हमें विकल्प पर नहीं, अपने दृढ़ संकल्प पर अटूट विश्वास है, क्योंकि हार हम मानेंगे नहीं और विपरीत परिस्थितियों पर प्रहार हम छोड़ेंगे नहीं, जब तक हमारी जीत सुनिश्चित नहीं हो जाती, क्योंकि हम बिहार से हैं। Capital TV पर मैं अमित प्रकाश लेकर आ रहा हूं बिहार पर एक ब्रांड न्यू स्पेशल शो, हम बिहार से हैं।